हाई दोस्तों आप सबका स्वागत है आप सबके अपने चैनल है अरहान एंटर्टेंड में मैं हो राशी शेक तो आज हम लोग बात करेंगे जी फाई पर रिलीज हुई काली सीजन टू के बारे में लेकिन इस वीडियो में मैं आपको सीजन वन और सीजन टू दोनों के बारे वीडियो लेकिन उससे पहले में आप लोगों से रिक्वेश्ट करता हो अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट के तो चैनल को सब्सक्राइब करो तो साथ ही बैर एकान उसे भी करते ना प्रैस और हां अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता तो इस मिनेट से लेकर 43 मिनेट के बीच में कहरी सीरीज की में में हमें नजर आती पाउली डैम और राहूल बैनर जी उसके लोग सीजन टू में कौन से नए केरेक्टर साथ है वह मैं आपको आगे बताऊंगा कहरी सीरीज की कहानी की बात करते हैं कहानी शुरू होती है कौका तो में नजर आती पाउली डैम जिसका इस सीरीज में नाम है काली वह यहां पर रोल प्लेकर एक मदर का वह अपने बेटे के साथ रहती है लेकिन अपने हस्बेन के सेप्रेड हो चुगी क्यों कुछ इलीगल एक्टिविटी में इन्वाल रहता है हमेशा कि लो अपने हस्बेन का उपरेशन करवा सके उसके बाद क्या कुछ हो तक किस तरह बारा घंटे में छे लाग रुपे का इंतिजाम करती है उसके बीच में उसके लाइफ में क्या कुछ होता है यह सब कुछ जाने कि आपको यह सीरीज देखनी पड़ीगी अब बात करते कि सीरीज मुझे पसने तो यहां पर आपने वीवर सी यह पूछना जाहूँँगे आप पयों सी बैंगाली वेपसिर ब्लें बनी होगा लेकिन जब मैं निये सेरीज को देखा हूँ लेकिन आप लोग सीधना कैसा तो कि स्टर्वी एंटे हम सेहरे वो season 1 हो जा season 2 हो. अब वो क्यों है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ. आप बात करते हैं सीरीज में characters की. तो देखें सीरीजन 1 में हमें 2 important characters देखने हूं मillते princiल एक तो पाउली डेम जिसने हाँ पर roleplay के काली का च्राप स्टार्ट के दर्स मिनिट में उस केरेक्टर से पुरी तरह से इंगेज हो जाते हो एक मोमें ऐसा है अग ओती आ तो वह आपको अपको भी दर मग सुझ होता है और वाकई हम आपको मा काली उसके अंदर नजर आती है सच बता रहो और उस एक्टरेस ने इस तरह से परफॉर्मेंस किया कि आप उसकी चितनी तारिफ करो इस सीरीज के लिए कम है और उसके रहा रहूल बैनर जी की बात को तो उसका काम भी मुझे सीरीज से बहुत अच्छा लगा और सपेशली यहाँ पर पावली डैम और रहूल आप पाश्य काम आउस्वा आपश्य काल जा बहुत काम अब है यहाँ पार इस और अच्छा काम के दिखा है अल्दो उसने बॉलिट में कई फिल्में कर चुका और मैं आपको बता दू वो भी एक भैतिरिन एक्टर्स में से है कि और इस सीरीज में उसने बहुत ही शांदार काम के दिखाया उसके लाब विद्या मालवाड़े उनकी मैंने सिर्फ जगदे इंडिया देखा था उसमें व पूरी किये यहां पर उनको और एक्टिंग करने का मौका मिला हम आपको इतना कह सकता कि हमारे इंडिया की नए उबरते एक्टर्स में से एक है और स्ट्री मुवी में जहां पर हमें कॉमेडी करते हैं नजर आ दे लेकिन यहां पर जो उनका इंटेंस रोल है वो पूरी तर अब करते हैं तरी की शूट किया अब कि नजर से रहती है हर एक शीन को इतनी भैतरी तरह से शूट करें कि मतलब आपको कहीं से भी कुछ खामी नजर नहीं आएगी उसके लोग ए सीरीज की में जा रहे है चाहए सीजन बन हो या सीजन टू जो बीजमी सीरीज में मैं आपक एपिशोड को उत्रा ही लंबा रखा गया जितना होना चाहिए और इस तरह से इस शो का एडिट किया ना यार मुझे परसनेली बहुत अच्छा लगा उसके लागे शो के डिरेक्शन की बात को तो डिरेक्टर का एक सिंपल सा विजन यह था उसको अपनी ऑडियोंस को किसी भ इसा नहीं था जहां पर मैं बहुत हुआ क्यों कि डिरेक्टर ने इसको इतना बैठरी तरह से डिरेक्ट किया कि मतलब आपके लिए आपको टैम ही नहीं मिलता है यह सोचने का क्या इसमें नेगेटिव जिस में कहां से ढूंड के निकाल हूँ अगर मैं सीरीज में एडल सी इस सीरीज में आपको बहुत ही गाली सुनने को मिलती है लेकिन या कर विए सीरीज ही ऐसी है आपको ट्राफिकिंग के बारे में भी भूत कुछ देखने मिलता है मतलब समझ लो कि यह सीरीज एक ऐसा गिफ्ट बॉक्स है जिसको आप खोलोगे तो आपको बहुत सारे सर्फ करोगे अगर आपको इस सीरीज देखने तो आपको जीफा एप पर जाना पड़ेगा वहाँ पर आपको यह हिंदी और दूसरे अदर्स लैंगविज में देखने को मिल जाएगी तो सीरीज की लैंज ज्यादा है नहीं आप एक ही दिन में पूरे दोनों सीजन देख चकते ह इस सीरीज को रेटिंग दूँगा एट आट ओफ टैन तो यह सीरीज आप लोग को डेफिनेटली देखना ही चाहिए तो अर बस इस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो पसना है तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और जो साथ ही बैल आक है उसे भी गादेना प्लेस मैं मिलूँगा नेक्स वीडियो में तिल देन बाई